इसका मतलब समझाईए गुरू जी Economic Reform Economic Reform का मतलब क्या है कि कुछ Economic Policies यानि कि कुछ Economic Policies जिने इसलिए बनाया जा रहा है ताकि हमारी कंटरी की Growth और Development Increase हो जाए क्या है Economic Reforms बेटा? कि सर ये हमारी वो Economic Policies होती है जिने बनाने का उद्देश ये रहता है कि हमारी कंटरी की जो Growth हो रही है और जो Development हो रहा है उसे Increase करें तो ये थी आपकी WhatsApp Language सर अगर हम इसे Paper में लिखके आएंगे तो हमें कितने Marks मिलेंगे बिटा हो सकता है माइनस में भी चले जाए तो इसे क्या लिखेंगे? कि It refers to It refers to A set of Economic Policies Directed to Directed to Accelerate The pace of Growth and Development बच्चे कह रहे होंगे सर समझ में तो इसी Language से आ गया पर बिटा क्या करें? पेपर में इफ करना पड़ेगा क्या है हमारी Economic Policy? ये वो set है Economic Policy के जो इसलिए बनाए जा रहे हैं ताकि हमारी Growth and Development की जो रफतार चल रही है वो Accelerate हो यानि की भड़े? तो सर ऐसा क्या किया गया? और जो यहाँ पर मैंने 1991 लिखा था यहाँ 1991 में क्या पूँ? देखो बटा 1991 में जो हमारी इंडिया की गवर्मेंट थी 1991 में जो हमारी इंडिया की गवर्मेंट थी उन्होंने एक सीरीज स्टार्ट करी इकनॉमिक रिफॉर्म्स की यानि की हमारे इकनॉमिक में बदलाव लाने हैं हमें वो बदलाव एक सीरीज से लाएंगे क्यों? क्योंकि 1990 जो 1990 में हमारी जो ग्रोथ और डेवलिब्लमेंट हो रा था वो उस हिसाब का नहीं था जिस हिसाब से होना चाहिए तो क्या करा? उस पहले रिफॉर्म को नाम दिया गया NEP NEP मतलब New Economic Policy यानि कि 1991 में Economic Reforms में एक New Economic Policy आई इस Policy में तीन चीजे शामिल थी पहली थी लिब्लाइजेशन लिब्लाइजेशन जिसको डिनोट हम L से कर रहे थे और ये थी इंडस्ट्रीज और ट्रेड के लिए अभी हम समझेंगे कि इसमें होता क्या था New Economic Policy में तीन कंपोनेंट्स थे यानि की तीन चीजे थी सिर्फ पहला था लिब्लाइजेशन जिससे हम L से डिनोट कर रहे हैं और जो की इंडस्ट्री और ट्रेड के लिए हैं दूसरी थी हमारी प्राइविटाइजेशन जिसको हम P से डिनोट कर रहे हैं और इसका मतलब क्या है कि जो भी हमारे कोटाज किसके लिए इंडस्ट्री के लिए यानि कि ये पॉलिसी भी मेंली किसके लिए थी इंडस्ट्री लिए थी और एक तीसरी चीज आई इसके साथ जो है हमारी ग्लोबलाइजेशन सर इसको जी से डिनोट कर रहे थे और परमिट्स के लिए ये आई थी परमिट्स यानि कि हक देना की हाँ वही आजाओ प्यारे वीरो आओ यानि की रास्ता खोल रही थी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के लिए तो बेटा क्या हुआ कि सर 1991 में इंडिया की गवर्मेंट ने एक एकनॉमिक रेफर्म्स किया क्योंकि 1991 में जो हमारे हालाथ ते ग्रोथ के डवलंच के वह बहुत ही बेकार थे तो हमने क्या करा एक न्यू एकनॉमिक पॉलिसी लाए 1991 में जिसमें तीन चीजे थी Lesoir leiderion थी जो की इम्डेस्टी और ट्रेड के लिए काम कर रही थी privatization थी जो की वो भी इंडेस्टी अ के लिए थी और globalization थी जो की export और import के लिए आये तो for example इसे मैं LPG कह सकता हूँ और LPG 1991 में आ रहे हूआ थीक है ना तो बिच रहे होंगे सर पॉलिसी तो आ गई और जब भी कोई चीज आती है उसको लाने का कोई ना कोई रीजन होता है या हमें उसकी जरुवत क्यों पड़ी यानि की हमें क्यों नीड पड़ी एकनॉमिक रिफॉर्म्स की सर आप कह रहे हो हमारे हालात खराब थे तो उन हालातों के बारे में बताओ ताकि हमें थोड़ा सा मज़ा आए तो हमें बताओंगा कि हमें न्यू एकनॉमिक पॉलिसी की या एकनॉमिक रिफॉर्म की नीड क्यों पड़ी सबसे पहला पॉइंट था हाई फिसकल डेफीशियेट डेफीशियेट का मतलब होता है बेटा कमी और अगर आपने मैक्रो एकनॉमिक्स का बैलेंस ओप पेमेंट चैप्टर पड़ा हो तो आपको इसके बारे में पता होगा लेकिन सर अभी हम इतने हुश्यार नहीं है कि हम 11 शेप्टर पहुँच गए तो अभी इन तो नहीं पड़ा आप समझा दीजेए तो बेटा हाई फिसकल डेफीशियेट का मतलब क्या होता है कि सरकार की जो बॉरोइंग्स है यानि कि बॉरोइंग्स जादा है किस से जादा है रिवेन्यू से मतलब सरकार के खर्चे जादा है रिवेन्यू से सरकार के पास उतना पैसा नहीं आ रहा जिससे जादा उसे खर्च करना पड़ रहा है पर जब सरकार खर्च करेगी तो वो लोन लेती है इदर उदर से जिसे हम बॉरोइंग्स का नाम दे रहे हैं तो ये तो हमारी फिसकल डेफीशियेट होती है और ये हाई थी यानि कि पैसा हमारे पास आ नहीं रहा जा और रहा है वो भी उससे जादा तो हाई फिसकल डेफीशियेट अगर आप से पूछा जाए कि क्या है हाई फिसकल डेफीशियेट तो फिसकल डेफीशियेट तो आपको मालूं था कि sir fiscal deficit refers to borrowing by the government क्यों क्योंकि expenditure जादा है और revenue कम है अब ये तो आपने बता दिया fiscal deficit के बारे में बिटा economic reform की उसका second point था हमारा B.O.P. crisis B.O.P. crisis B.O.P. का मतलब क्या होता है जिन बच्चों ने macro economics के last chapter पड़े है उन्हें पता होगा balance of payment balance of payment मतलब हमारी country में जितने भी economic transactions होते हैं उनका लेखा जोखा balance of payment में देखा जाता है तो country के economic transaction में country के पास पैसा आएगा भी और country के पास पैसा जाएगा भी इस condition में क्या हो रहा था B.O.P. crisis B.O.P. crisis का मतलब कि जो हमारे पास borrowing हो रही थी वो जादा हो रही थी रिसीप्ट हो रही थी वो कम हो रही थी यानि कि जो आपके पास total payment आ रहा था जो total payment आ रहा था वो आ रहा था कम और जो आप borrowing कर रहे थे वो कर रहे थे जादा इस वज़े से हमाएं economic reform की need पड़ी For example, इसमें क्या हुआ 1990 में दो चीजे देखी गई सबसे पहला जो हमारी CAD थी CAD यानि की current account deficit जो हमारी COD थी COD मतलब current account deficit वो बढ़ती चली गई यानि की ये जो कमी यहाँ पर हो रही थी ये वो भड़ रही थी सोरी घड रही थी current account deficit का मतलब कमी हमारे पास उतनी receipt नहीं हो रही थी और जो हमारी borrowing हो रही थी वो हो रही थी जादा इस वज़े से हमारी B.O.P. में crisis आग गए इस वज़े से हमें need पढ़ी economic reform की उसके बाद हमारा third point यानि की third reason economic reform की need क्यों पढ़ी third point हमारा fall in foreign exchange reserve यानि की fall in foreign exchange reserve इसमें क्या होता है देखो इंडिया में इन नाइन्टी नाइन्टी से लेके नाइन्टी वन तक जो इंडिया में foreign exchange reserve था वो काफी low level पर चला गया है वो इतना भी नहीं था कि हम नाइन्टी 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 वन तक इतना गिर्टा चला गया कि हमारे पास इतना पैसा नहीं था कि हमें कि ये foreign exchange reserve होता क्या है जब हम foreign से व्यापार करते हैं तो उसे हमें पैसा foreign के इसाब से ही देना पड़ता है या foreign securities वगएरा यह सब हमारी foreign action reserve में आता है और नाइन्टी नाइन्टी से लेके 91 तक हमारे पास इतना foreign exchange reserve नहीं था कि हम दस दिन का इंपोर्ट करें और उन्हें बिल दे सकें कि हम पैसा दस दिन बाद दे देंगे और जो decline देखा गया 1986-87 में जो foreign exchange reserve था वह था 8151 करोर और जैसे जैसे यह 86 पे आया दीरे दीरे वह जो भड़ा वह sharply 1989 से लेके 90 तक 6252 करोर घट गया कंडीशन हमारी सरकार की इतनी गिर्ती चली गई कि उसे country के gold mortgage रखने पड़े mortgage का मतलब गिर्वी रखने पड़े किसको गिर्वी रखे world bank को ताकि जो उस पर करजा है वो उसे खतम कर सके इसके लिए भी हमें किसकी नीट पड़ी economic reform की fall in foreign exchange reserve उसके बाद fourth point fourth point था हमारा inflationary inflationary spiral means rise in prices यानि कि 1991 से पहले हमारा जो मौन्सून होता था वो लगातार तीन साल तक चला यानि कि जो हमारा अच्छा मौन्सून हुआ वो लगातार तीन साल तक चला इसमें क्या हुआ इसमें आमारी महंगाई आ गई inflationary spiral यानि कि हर चीजे महंगी हो गई अब हर चीजे महंगी हो गई तो क्या हुआ कि हमारे जो money supply थी वो भी increase हुई यानि कि हमें क्या बढ़ानी पड़ी हमारी borrowing बढ़ानी पड़ी और वो inflationary spiral ऐसा हो गया कि हमारी country की जो economy है वो बुरी से भी बुरी हो गई दुबारा समझिए inflationary spiral यानि कि rise in prices 1991 से पहले लगातार तीन साल तक अच्छा मौनसून हुआ तो हर चीज पर महँगाई बढ़ गई महँगाई बढ़ने से लोगों को पैसे की need पड़ी गवर्मेंट को पैसे की नीड पड़ी गवर्मेंट ने borrowing करती गई करती गई और इस condition पर पहुंच गी कि हमारी economy बहुत ही जादा बेकार हो गई इसके लिए में किसकी जरुत पड इसकी यान की economic reforms की और जो last point था हमारा वो point था हमारा poor performance poor performance of PSU poor performance of PSU PSU मतलब public sector undertaking यान की PSU वो sector होते हैं जिन में government देखती है government काम करती है तो जितने भी रुपे बहुत सारे पैसे इंवेस्ट किये गए थे PSU के development में लेकिन mostly जितने भी पैसा इंवेस्ट किया गया वो सब कहां चला गया सर करेप्शन में चला गया जिसकी वज़े से काफी सारा घाटा जहिलना पड़ा है इसकी वज़े से भी हमें किसकी जरुत पड़ी new economic policy की तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये 5 points थे जिन points की वज़े से हमें economic reforms की need पड़ी अब हम बात करते हैं कि economic policy जब आई तो उसमें क्या क्या चीजे शामिल थी यानि की elements of N.E.P. N.E.P. मतलब new economic policy जैसे की मैंने इसके पहले पार्ट में ही बताया था कि new economic policy में तीन चीज़ थी liberalization, globalization और privatization तो सबसे पहले मैं बात करूँगा liberalization की liberalization में क्या करा गया कि liberalization of the economy means freedom of the producing units from direct or physical control imposed by the government यानि की जो लोग goods produce कर रहे हैं और उन पर directly या physically कही ना कहीं government का control है यानि की government ने बहुत सारी बंदिशे लगा रखी हैं उस बंदिशों को खतम कर देना उन बंदिशों को government खतम कर देगी या कम कर देगी तो उससे क्या होगा भई वो और produce करेंगे वो भी अच्छे से यानि की government ने जितने भी producing units हैं उन पर directly और indirectly जितने भी control कर रखें उनको थोड़ा सा हटा देना For example, 1991 से पहले government ने काफी सारे control कर रखे थे private sector पर उसमें क्या क्या था कि अगर आपको industry खोलनी है license रख पड़ेगी price हमारे साब से होनी चाहिए हमें इतना tax देना चाहिए license से इंपोर्ट करने के लिए foreign exchange control हमारे हाथ में big business houses के लिए investment हमारे हाथ में इन सभी पर जो भी rules and regulation थे वो कम कर दिया गया ठीक है न इससे क्या हुआ इससे जो हमारा corruption था और जो हमारे काम में delays होते थे जो हमारी inefficiency आ रही थी कामों में वो क्या हो गई कम हो गई और कहीं कहीं तो खतम ही हो गई किसकी वज़े से लिबरलाइशन की वज़े से तो लिबरलाइशन का means मतलब क्या इससार लिबरलाइशन का मतलब क्या कि गवर्मेंट ने बहुत सारे रूल से नेगुए